नमस्कार दोस्तों एक बार फिर से आपका स्वागत है PNP News के इस फ्रेस वीडियो में और दोस्तों आज जो है हम बात करने वाले हैं रेलवे बरती की और दोस्तों अगर आप काफी टाइम से बेट कर रहे हैं यह रेलवे बरती की तो दोस्तों बने रहे हैं इस वीडियो में और आज हम बात करने वाले हैं आपसे की railway के अंदर आगर आपको चोप चाहिए तो क्या कुछ qualification होनी चाहिए और Modi government ने आपके लिए क्या best लेकर आए हैं तो इस वीडियो में हम पूरा cover कर लेंगे और क्या qualification आपकी अनिवादिया हैं तो ये सारी चीज़ें दोस्तों जो हैं वो काफी महत्वपून हैं और ये इसमें क्या कुछ चीज़ें कौन कौन सी position की opening हैं वो भी हम इस वीडियो में पूरा cover कर लेंगे तो दोस्तों वीडियो चालू करने से पहले मैं आपको request करना चाहता हूँ कि आप जो है हमारे ये channel PNP News उसे जरूर से subscribe कर ले और subscribe करने के बाद तुरंती notification का आप जो bell icon रहता है वो भी आप press कर दीजे ताकि हम ऐसे ही video upload करें आपको और तुरंती notification मिल जाए तो दोस्तों ये जो है पूरा video और railway भरती के बारे में ही है और क्या कुछ इसमें नए नियम आये है वो भी हम जान लेते हैं और कौन-कौन सी opening जो है वो चालू हुई है तो दोस्तों the business जो है news channel उन्होंने ये clear जारी किया है कि जो जितनी भी openings है दोस्तों पाँच openings जो है वो अनाउंस हुई है उसमें से जो पहली opening है वो आरार बी एलपी आरार बी एलपी एंड टेक्निकल की जो है बढ़ती है वो करीच 26,500 vacancies open हुई है और उसमें eligibility आपके चाहिए वो 10 या फिर 12 पास या ITI किया होना जरूरी है और दोस्तों अगर अपने बात करें दूसरी category की तो उसमें जो है railway group D की जो job है वो दोस्तों करीब 63,000 यानि 63,000 vacancies जो है वो open हुई है railway के अंदर और उनकी जो है आपको application करने की last तारीख है वो 31 March 2018 तक है दोस्तों executive and non executive post है वो भी 386 post जो है वो भी vacant हुई है तो उसमें भी opening में आपको भी बीटे क्या diploma किया जरूरी होना जाहिए दोस्तों और जो fourth opening के दोस्तों अपने बात करें तो वो assistant manager, assistant engineer की जो job है वो करीब 324 यानि करीब-करीब 700 job vacancies वो भी open हुई है और पांच मी job की दोस्तों अपने बात करें तो वो है sub inspector and assistant sub inspector की जो है वो भी post करीब 1200, 1200 post जो है वो भी open हुई है तो दोस्तों ये कुछ of vacancies थी जो की अभी open ही है तो ये हम सब के लिए भी ये काफी अच्छी news है कि इतने भी हमारे दोस्त हैं हम खुद जानी जो government की और से जो vacancies के work out कर रहे हैं थे तो उनके लिए ये काफी अच्छी news है तो दोस्तों अगर मैं आपको request करना चाहता हूं कि जो हमारा channel उसे आप जरूर से subscribe कर लीचे और ये video जो है वो share भी कर दीजे आपके friends को families को जिनों जो की काफी time से ये job जो है search कर रहे थे तो please आप उनको ये message जो है वो forward कर दीजे तो thank you very much दोस्तों धनिवार